है गाइस गुड मॉनिंग वेल्कम टू मैं न्यू ब्लॉग स्वावत है आप सभी का हमारे ब्लॉग में तो गाइस सुबह हो चुकी है और मैं जा रही हूं घेर में खाना लेके मम्मी और पापा का क्योंकि सब लोग गए कहीं बाहर तो लोग आएंगे रात को ग्यारे बजे या पांच या छे वजे तक मतलब ग्यारे वजे लास्ट टाइम है उनको आले था तो मैं जा रही हूं और मम्मी पापा के साथ करवाओंगी काम और बस सुबह के छे बजे हैं मैं पांच मुझे की जग चुकी हूं मैं अभी नहाई नहीं हूं और आज सायद मुझे नहाना रोटी और बैंगन का बटता और रायता लिए अग्र का सारा काम मैंने कर लिया अभी जा रही हो हो तो इसलिए मिनने कैप लगा रहिए रहा तो बस मैं अब बिंदी बिंदी लगा लूँगे घेर में जाके और चलती हूं चल्दी बार बार फोन आ रहा है वो जल्दी है जल्दी है क्योंकि मुझे पर इतना काम होगा नहीं हम मुझे ही करवाना पड़ेगा उनके साथ तो बस में रेडी हो चुके हूं और चलती हूं इस सुबह के आठ बच चुके हैं और मैं घेर में आ चुकी हूं टाइम देख सकते हूं आप तो आज तो मैं कुछ अलग सी लग रही हूं अच्छी नहीं लग रही हूं तो मैं क्या कर सकती हूं जन्द वाज में मुझे आना पड़ा और अमी ने चाय बना के रखी थी मैं चाय पी ली और अभी मम्मी ब्हेंसों के पास नहीं कुछ काम कर रहे हैं तो फिर चलते हैं अब बहुत ज्यादा ठंड पड़ी हालत खराब ठंड की वैसे तो मैं अपना चस्मा लगा लूँ हूं तो चलते हैं फिर जिठानी भी गई हैं हमारी वो नहीं है अब है और वो गई है साधी में अपनी बहन की लड़के की साधी है तो जिठानी गई हैं साधी में और जो उनकी बहु है उनको गए हैं बुलाने आज तो एक ही रूट पड़ जाता है सास बहु का तो रतन के पापा भी गए और उन में अम्मा बाबा दिन नहीं रह गया है घर में इसकी किवार लगा दूँ तक पुछ ताज आ जाए और फिर कोई सामान उठाप ले जाए रहा है ठीक है चलो फिर चलते हैं अब वो इरांग देते हैं दवाब में देते हैं माला माला में दुपर में बच्चा के मारे कद आए काम जो रहा है अज़ए पाटन? आएगा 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 जांता अपनी ममी मैं इसी जाए जाए थाए चुछ को जेए आज रेगे पॉर्ट शुरू ते सिकाव नहीं पॉई फिर समझ जाता है। पड़ा है यह प्ड़ा है नहीं पहुद्धा है लिए पहस्कों ना फॉर्ट आप एक थन खराब है और यह भार हो जो एक थन खराब है जो जो दिया नहीं ना अट प्राइब है जो जल दिया है आप ना ले रही तेरी बच्चा है मारे मत आप ले गुट्सा कर रही है इस यह के मिर बच्चा न ले जाए को अगो जो अग्यों को अगे अग्यों नहीं आदम आए दिकावया हो कुण कर चोटा सवय दम गोदी में ले लो यहीं बांदे लोता है तो अब भी भंसिया है कि अब कि तश्चा कर रही है यह जाना मेरी बुस्सा मत कर वह जानतना आए अगर जाने ना मैंच मॉर्ण तो जब इसे गुस्ताना करें कर मैं मर्खनिया देख लिए इसे गुस्तान शी में मैं निकल लो मैं दल लग रहा हो खुटा तुर कागी ना बबरा दीगी तो यहां बुग्गी खड़ी है अब यहां पर बैठ लेगें एक सीडी सी बनी हुए बैठने को तो गाई जो बच्चा ना भैस का तो उसकी टूडी हो थी ना उसमें बहुत बड़ा एक नार होता है जैसे बच्चों का होता है छोटे चोटे बेवी का तो देखो कववा आ र परिशान कर रहा है उसको तो ममी बोल रहा है कि ऐसको मैं कुछ ऐसा कपड़ा बांद दूँ जो को उसको परीशान ना करें देखों देख सकते में दिखाऊं आपको बहुत देर सिना यह कह कववा इस पच्चे को पर चन कर रहा था ममी गई आ विए कपड़ा लेने तो इस में दिखकत हो रही थी उस पर बैड़ना भी नहीं आ रहा है मम्मी ने उसको बिठाया और देखो आ चुका देखो देख सकते हूं नजदिक से दिखाऊंगे मैं इसको खाने तो नहीं दूंगी लेकिन देखो मैं देखा रही हूं क्या ड्रामा कर रहा है यह को देखो इनका मतलब चोटा इन तो मतलब उसको थोड़ा सा इतना दूं रहा हूं कि वह भी ड़र रहा है और रड़ा थोड़ा थोड़ा कोसिस तो कर रहा है वह है ऐस हे हाई ही मानने पर ऐट मार्तवक अभी है कि जा भी जाएगा जब यह है के जाए तो अभी बैठा है ये उपर फिर देखते हैं आएगा कर नहीं आएगा लोगर बांद होई एरे अद्धागी तो ये फाड़ लेओ या कॉन पर रहो है ये लोगर परा देओ जड़ सी बना दे या कोई बड़ी सी पड़ी हो वे ऐसी बेकर रेगो रेगो आगे ये वो डर रोगर ये के तेल ना लगाती शर्संगा अर्यके शर्संग तेल लगाए दो तीन देरा में ठीके जाओ पक जाएगो नहीं ऐसी करता लेता खर बहुत असी होता है गरम करके शर्संग तेल लगाद ठीक जाओ भ्यांस अलग लाड़ कर रही है जाकि वो नसन ना पिछ जाए एक अमर की एजी मांदियों कोई मतलम ना रहम अमी उलट करो अलग को अरो नाड़ अलग और गिया लग कोई मतलम ना रहं देव दुब कोई न वो दुब कोई न अलग बांदो तेम ना नाड़ अलग लट करो कपड सही ना न क्यां ची लियाओ क्यांची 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 तो याग चीर फाड़ करके अकपड़ा की और लम्य बनाओं वो तो बहसना अंदर ही नहीं में बान देती कि पिछ नगा ऐसे कर दें अंदर आज मो लगते बात हम करेंगो कि ऐसी लग रहा पड़ा कि जबग तो को यह पीछे ती ओटे कमा रहे और नास पीटों बेटा उपर चलने फिर हैं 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 वो नेक फुद को ना याए ने वह करी न तो का इस में बना रही तो रही की सबजी और मैं घर से लेकर इतने ब्यांग बढ़ता है, तो मम्मी और मैं खा लेंगे और पापा के लिए बनेगी तो रही क्यों कि उक परेज वाली सब्जी घाते हैं तो मैं आपके सब्जी बना रही हैं तो इह मैंने तो रही काट लिएं एK किलो तो रही थीं प्लॉट में निकले थीएं अपने गhar की तो रही हैं और ये कम नमक मिर्च वाली बनेंगी हमेने कडाई में डाल दिया तेल और ये बन रहे हैं मरीज वाली सब्जी बन रहे हैं मतलब आपा बीमार रहते नहीं उसी हिजाव से खाना बनता है उनका तो यह डाल दूंगी थोड़ा सजीरा और मतलब तीखा नहीं बनेगा थोड़ा हलक हलका मसाला पड़ेगा ऐसी बना रहे हैं तो सब्जी हमारी हैं पर बन रही है और मैं लेकर आई थी घर से लसी जो की मठ्था चलाया था मैंने एक किलो दई का और लेकर यह गुड तो अभी हम पियेंगे लसी और गुड बहुत ही अधा टेस्टी लगता है आप भी कभी ट्राइब कर सकते हैं तो बहुत ही अधा टेस्टी लग रहा है मठ्था और गुड के साथ बहुत एक तम बढ़ी हवाला तो इसको खालो और इसको पीलो किसको ऐसा चीज पसंद है क्योंकि गाव में न यह जिए जादा मिलते हैं तो अच्छी लगते हैं उचे बगांवे आती हम तो गांवाली जीजे खाती हूं जादा बहुत ज़ाद अच्छी लग रहे है तो आइस एक गिलास में लशी पीली अपी थोड़ी सी और लोंगी में मुझे ज़ाद अच्छी लग रहे है तो गां का देशी खाना बहुत ही ज़्यादा है एक दम मस्त तो जैसे मैं स्वाल ओड़ लखे लिए सेंटा मार के इसे मैं ममी ओड़ती है सास तो अने उन से चीपा है बेज़ाए बिल्अ कान में ठंड़ नहीं लगती है ऐसे ऐसे बांद ले ना पहले ओड़ लोड़ लोड़ फ्रेशे करके ऐसे कर लोगों अ तो इससे जादर डखते हैं, पीछे गड़न में लगते हैं ठंड एसे लगते हैं, और एक तरह से आपने हैं, जैन से लोग उसको भी बतावा हूं, तो वाईस अभी हो रही है साम, और मैं बना रहे हु साम का खाना, खाना बना करे चलिया हूं, घर और आज मुझे नानी नह देखता तो इसीलिए मैं सामका खाना इधरी बना रहा हुँ और कम चैसाइज जुनों का खाना बनेगा तो खानी बना रहा हुँ मैं मठ्था के आलू रोटी वसी बन रहा है और ठीक है कम युदी काम कर लेते हुआ है तो मैं खाना बना रही हूं दिखा दूं सब्जी कैसी बनी है कि सब्जी मारे मठ़ा के आलो बन चुके भूच प्रूटी नहीं हुपी लेली आटा हुआ इसका लगा रखा गया ऑफ्टा पंडूटी शिंद् 거의 जख चुक है तो गई सुबहा हो चुकी है और हम रात आ गए तो उदिधानी के लड़के गी तो उनकी बहु गई थी अपने गाहन तो उसको लेकर साम के6 वजे और अभी सुवह हो गई है और मैं घर पर आ चुकी हूँ और मैंने सारा काम कर लिया तो मैं दिखा दूं काम हमारा हो चुका है और मैंने लगा दिए पानी अपना नहाने के लिए क्योंकि मुझे कल नहाने नहीं मिला आप लोग ने देखा हुआ कि मेरा कितना बुरा आल हो रहा था कल और एकदम भुंडी लग रही थी मैं तो वस पापा ममी की सेवा होगे कल और वस यही मेरे लिए काफी है क्योंकि उनके बेटे चले गए थे और उनके मतलब नाती और बेटे दोनों चले गए थे घीर में कोई नहीं था कल सबका रॉल मैंने निवाया क्योंकि कोई था ही नहीं उनके पास और बावा की कल तब बहुत ज़्यादा खड़ा होगी डॉक्टर बुलाना पड़ा और उनकी सांस फुली थी क्योंकि बहुत जाता उनको दिक्कत होगी मैं घवड़ा गई फिर डॉक्टर बुलाया फिर उनके इंजेक्शिन वागरा लगाया तो समझ सकते आप तो उनके साथ रहने के लिए कोई ना कोई होता अगर मैं घर पे बैठके यहां अच्छे से तैयार होती और अपना मेकप बगरा करती उस मत करना कि आप ऐसी क्यों लग रही थी तो कोई वायत नहीं भाई पहले बो मेरे लिए मेरी सासरों जरूरी है और में बाद में ठीक है तो अभी देखू मैं काम सारा मैंने कर लिया चानास तब बन चुका है और आज भी मैं घेर में जाओंगी क्योंकि घेर में से सुबह फ पड़ेगी ममी का फोन आया है कि तू खाना मत बनाना घर इधर ही खाना बनेगा मैंने मना किया मैंने कि मैं अपना खाना खुद बना लोंगी किसी के उपर मतलब ज्यादा बोज नहीं डाल सकते हो तो ममी बोलेगे कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है और उनका भी मेरा हस्वे प्रम हो गया बस नाने के लिए मैं जा रही हूं सब बात्रूम बगर सब साप कर दिया मैंने और बस कि मेरी वो पड़िये जड़सी और अभी मैं आडिटिंग कर रही थी तो मैंने बिस्तर अपना कि लोज करके रखा था ये तो अभी इसको मैं इधर रख देती हूं तो देख सकते हैं रूम मेरा ठीक हो चुका है ये मेरे कपड़े रखी इनको पैनूंगी मैं भी और पूरा जाड़ू पुछा मैंने करती आया है नीचे घर में भी काम करके आच चुक्यों मैं पूरे भड़तन वगर मास दीए मैंने थोड़े सी बड़तन निकालें अपने रहते हैं हम क्या क्या करते हैं गाउं में रहके तो हो सारा आपको देखने को मिलेगा और मतलब देशी स्टाइल मिलेगी और कोई ज्यादा बनावटी काम नहीं मिलने वाला तो आप लोग हमारी बिलोग से जुड़े रहे और आने वाल में अभी गिर जाती चार पाई थी अगर वारी वीडियो अची लगी हो तो लायक करें सेर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मिलते फिर कल एक नए ब्लोग के साथ अब तक लिए बाई बाई गुड़नाइट